दारागंज थाना क्षेत्र के चर्चित रचना शुक्ला हत्याकांड मामले में मृतका की मां उमा शुक्ला ने इंसाफ की गुहार लगाई। पिता ने कई बार आला अधिकारियों से मिलकर निरपक्ष विवेचना व गिरफ्तारी किए जाने, सलमान के पिता सादिक उर्फ लल्लू व अन्य संदिग्ध लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई किए जाने की मांग की। मां उमा शुक्ला ने पत्रकार वार्ता में बताया कि चार साल में मेरी बेटी को इंसाफ नहीं मिल पाया। पुलिस द्वारा समझौता कराने का दबाव बनाया गया। आरोप है कि जब माने तो मेरे बेटे को फर्जी मुकदमे में सलमान के पिता शादिक उर्फ लल्लू ने अपने रसूख व पैसे के दम पर फर्जी मुकदमे में जेल भिजवा दिया। इसके बाद पिता की बेटी निशा शुक्ला के घर में घुसकर मारपीट किया, छेड़छाड़ की, जिसका मुकदमा भी थाना दारागंज में पंजीकृत है। पीड़िता ने आरोप लगाते हुए कहा है कि दारागंज पुलिस द्वारा कुछ नहीं किया गया। मां पीड़ित परिवार के ऊपर सलमान को बचाने के लिए पुलिस द्वारा पैसे का लालच दिया गया, धमकी दी गई। जब माननीय उच्च न्यायालय के आदेश दिया तब जाके चार साल का केस मात्र चार दिन में खुल गया और तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया।
किस लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या
हम लोग हाई कोर्ट में अपील किए हैं, तब इसके बाद हमारे को सुनवाई हुई। आज चार साल से मेरी बहन का कुछ पता नहीं चला। तो ममता मैम के इतने वो सोच लगाने पे आज मेरी बहन की चार दिन में ही एस वी आर पुलिस ने छानबीन की है। और पुलिस पुलिस वाले हमारे ऊपर दबाव बना रहे हैं कि हम सुलह समझौता कर लें।
एस पुलिस वाले ने।
क्या मामला था किस लिए?
मेरी बहन का आना जाना रास्ते में पड़ता था तो सलमान है और वो रास्ते में उसको हमेशा छेड़ता था।
ललन राय।
हाँ तो एक बार तो वो गाड़ी से जा रही थी तो उसकी गाड़ी मतलब उसको मार के ही छीन लिया तो उसकी गाड़ी कागज़ वागज़ सब निकाल लिया। और जब मेरी बहन विरोध की तो उसको बहुत मारा पीटा, यहाँ तक था दारागंज थाने में वो रिपोर्ट भी दर्ज कराई। तो उसे जान से मारने की धमकी भी सलमान ने दिया। तो उसके पापा, एक बार मेरी शादी भी होने वाली थी तो इसी वजह से मेरी मम्मी ने सुलह समझौता कर लिया। आज मेरी बहन मेरे साथ नहीं है
ब्लैकमेल करके पैसा मंगवाते थे हमेशा।
और लड़के को हमेशा ब्लैकमेल करके पैसा मंगाता था।
उसकी वीडियो बना रही थी रिकॉर्डिंग बना भी नहीं।
दोस्ती नहीं तो हमेशा सारी लड़की मतलब बहुत सी लड़कियों को पहले से भी टॉर्चर करता था, ब्लैकमेल करता था, मतलब गंदी गंदी उसकी फ़ोटो वोटो सब बना लेता था तो लड़कियाँ अपने घर से पैसा निकाल के ले जाके देती थी।
क्या कर रही पुलिस अब? क्यों आपको?
दारागंज पुलिस का कहना है कि आप सुलह समझौता कर लीजिए और इसी वजह से मेरे एक भाई को जेल बेवजह भेज दिया गया, जो गुनाह उसने किया नहीं उस गुनाह की वो सज़ा भुगत रहा है।
दो साल हो गए।
अब आप क्या चाहते हैं क्या मांग है
हम ये चाहते हैं कि मेरी बहन को इंसाफ मिले, उसके कातिल जेल जाए, जैसे मेरी बहन आज मरी हुई है, आज वो वैसे भी वो उन लोग को भी सज़ा मिले।
आपका परिचय।
नाम बता दें
निशा पाठक।
लल्लन राय।
परेशान है लोग आप।
दरअसल इनकी हमारे साथ में पीड़िता की माँ है उमा शुक्ला। इनकी छोटी बेटी रचना शुक्ला उसका नाम था। रचना शुक्ला उसी पड़ोस में रहने वाला सलमान उसको ज़बरदस्ती छेड़खानी किया था, जिसकी एफआईआर 2015 में थाना दारागंज में हुई थी। लेकिन पुलिस और सलमान का बाप ये सब लोग मिल के ये सब लोग मिल के उस पर सुलह समझौता का दबाव बनाया।
लल्लन राय।
लड़की ने एक के बयान में घटना को स्वीकार किया है जो उसने एफआईआर लिखवाई थी, लेकिन लास्ट में उसने लास्ट वर्जन उसका ये रहा कि मेरी शादी तय हो गई है, मैं किसी को परेशान नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए मैं मुकदमा नहीं चलाना चाहती हूँ। इस आधार पर मुकदमा समाप्त हुआ। उसके बाद 2016 में वो लड़की गायब हो जाती है। गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज होती है। उसके बाद उसी गुमशुदगी की रिपोर्ट को तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छाछठ में एफआईआर में कन्वर्ट किया जाता है। फिर बाद में एक लाश अधजली लाश हथगवां थाने में बरामद होती है। उस लाश की शिनाख्त भी पुलिस करने के लिए नहीं जाती। समाचार के मध्य पत्र के माध्यम से इनको फ़ोटो मिलती है, जानकारी होती है तो ये लोग थाने जाते हैं, लेकिन वहाँ इस तरह का प्रभाव था उन लोगों का या जो भी रहा हो, इनको भगा दिया जाता है। उसके बाद 2016 से 2019 लास्ट तक पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। फिर माननीय उच्च न्यायालय में एक रिट याचिका दाखिल होती है दिसंबर 2019 में। 13 जनवरी 2019 को माननीय उच्च न्यायालय विवेचक को तलब करती है। विवेचक अपना काउंटर देता है कि हम नामजद एफआईआर, जबकि एफआईआर में सलमान का नाम और उनके अन्य साथियों का नाम नामजद था। तो विवेचक ने अपने काउंटर में कहा कि हम केवल पता रसी सुराग रसी काउंटर उन्होंने दिया है कि अभी हम पता कर रहे हैं, सुराग रसी कर रहे हैं। फिर उसके बाद उच्च न्यायालय ने जो भी आदेश किया उसके तहत ये लोग सक्रिय होते हैं और 20 तारीख को सलमान को गिरफ्तार करते हैं। गिरफ्तार करने के बाद सारी घटना सामने आ जाती है। वो पूरा बताता है कि हाँ, हम कहाँ पकड़ के अपने घर पे उसको गला काट कर मारे, उसके साथ बलात्कार किए और उसके बाद उसको ले जाके हाईवे पे हथगवां थाने में गंगा नदी में फेंकना चाहते थे, लेकिन किसी कारणवश नहीं फेंक पाए। फिर हथगवां थाना क्षेत्र में उसको फेंके, फिर लौट के आए, फिर पेट्रोल ले गए, लाश जलाए, सारी घटना वो कबूल करता है। लेकिन इसमें यह है कि 2016 से 2019 तक अगर पुलिस कुछ नहीं कर पाई, इतनी बड़ी घटना, उसके बाद भी 2018 में इनके ऊपर दबाव, इनके मृतका की बहन के ऊपर दबाव बनाया जाता है, छेड़खानी भी की जाती है कि तुम मुकदमा वापस ले लो। उस मामले में भी एफआईआर में घटना का वर्जन आया है कि 2016 से मेरा पुलिस कुछ नहीं बिगाड़ पाई है, तुमको भी यही हस्त तुम्हारा करेंगे। तो कहीं न कहीं से इन लोगों का पुलिस से दुरभिसंधि है, प्रभाव है इन लोगों का। तो इसकी निष्पक्षतापूर्वक जांच हो, आज भी पुलिस वही कर रही है। मामले को तो खोली जरूर वो, लेकिन आखिर मोटिव यह है कि घटना में स्पष्ट आ रहा है कि पहले अगर उसने छेड़खानी की एफआईआर लिखवाई थी इस तरह की, तो मारने का कारण क्या है? मारने के पहले निश्चित रूप से उसके साथ बलात्कार किया गया है, उसके बाद उसको मारा गया है, तब लाश जलाई गई है। और इसमें फार्चूनर गाड़ी जो बरामद हुई है, गाड़ी से ही लाश को ठिकाने लगाने की बात कही गई है। गाड़ी नामित अभियुक्त सलमान के पिता की है, तो निश्चित रूप से उसके जिसके घर में घटना हो रही है उसके बाद उसकी गाड़ी प्रयोग हो रही है, वो भी अभियुक्त है, उसकी भी गिरफ्तारी होनी चाहिए।
पुलिस इसी में टाल मटोल कर रही है क्योंकि अब एफ आई ये गैंग रेप या इस तरह की घटना को उछालना वो नहीं चाहती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी स्पष्ट तौर पे इस तरह की घटनाएं आई है कि उसके साथ अश्लीलता हुई है, निर्दयतापूर्वक उसकी हत्या की गई है, बिसरा उसका अभी सुरक्षित रखा हुआ है, पुलिस उस पर भी कोई एक्शन नहीं ले रही है।
अपना परिचय दें।
मैं उमाशंकर चतुर्वेदी एडवोकेट, जनपद न्यायालय इलाहाबाद का हूँ और वादनी का अधिवक्ता हूँ।